India versus England test series, Virat Kohli की वापसी पर संशय बरकरार। k l rahul, ravindra jadeja और Mohammad Sami को लेकर आया यह अपडेट। विराट कोहली इस समय देश से बाहर हैं। यह समझा जाता है कि चयन समिति के अध्यक्ष अजीत अगरकर या बीसीसीआई के शीर्ष अधिकारी उनसे बात करेंगे ताकि स्पष्ट तस्वीर मिल सके कि वह वापसी के लिए तैयार हैं या नहीं। भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए शुरुआती दो मैचों में विराट कोहली नहीं खेले। कहा जा रहा है कि वह तीसरे टेस्ट में वापसी करेंगे। कोहली ने पारिवारिक कारणों से छुट्टी ली थी। उनके करीबी दोस्त आरसीबी के पूर्व क्रिकेटर एबी डिविलियर्स ने इस बात का खुलासा किया है कि कोहली की पत्नी अनुष्का शर्मा बच्चे को जन्म देने वाली है। ऐसे में विराट कोहली की वापसी पर संशय बरकरार है। विराट कोहली इस समय देश से बाहर हैं। यह समझा जाता है कि चयन समिति के अध्यक्ष अजीत अगरकर या बीसीसीआई के शीर्ष अधिकारी उनसे बात करेंगे ताकि स्पष्ट तस्वीर मिल सके कि वह वापसी के लिए तैयार हैं या नहीं। मामले की जानकारी रखने वाले बीसीसीआई के एक सूत्र ने गोपनीयता की शर्त पर पीटीआई को बताया, बीसीसीआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि परिवार सबसे पहले आता है और विराट तभी खेलेंगे जब उन्हें लगेगा कि वह खेलने की स्थिति में हैं। वहीं बात करें k l rahul की, तो k l rahul की वापसी से Gil और iyer पर दबाव बन सकता है। बड़े रनों के लिए संघर्ष कर रहे shubman Gil और Shreyas iyer को इंग्लैंड के खिलाफ विशाखापट्टनम में चल रहे दूसरे टेस्ट की दूसरी पारी में बेहतर प्रदर्शन करना होगा। अगर वह फिर से फेल होते हैं तो अगले टेस्ट में पत्ता कट सकता है। k l rahul 14 फरवरी से राजकोट में शुरू होने वाले तीसरे टेस्ट के लिए समय पर फिट हो सकते हैं। अगर वह फिट हो जाते हैं तो प्लेइंग इलेवन में उनका खेलना तय है। उनकी वापसी से Gil और iyer पर दबाव बन सकता है। अगले तीन टेस्ट मैचों के लिए अगले हफ्ते हो सकता है टीम का ऐलान। जी हां, इंग्लैंड के खिलाफ अगले तीन टेस्ट मैचों के लिए टीम की घोषणा दूसरे टेस्ट के समापन के बाद अगले सप्ताह की जाएगी। राहुल चोट के कारण दूसरे टेस्ट मैच में नहीं खेल पाए, लेकिन खबर यह है कि वह 15 फरवरी को राजकोट में होने वाले अगले मैच में खेल सकता है। Shreyas iyer और shubman Gil, इन दोनों ने अपनी पिछली नौ टेस्ट पारियों में एक भी अर्धशतक नहीं लगाया है। अगर k l rahul की वापसी होती है तो इन दोनों के लिए खतरे की घंटी बज सकती है। शमी और जडेजा पर संकट के बादल। जी हां, अनुभवी तेज गेंदबाज Mohammad Sami और ऑलराउंडर ravindra jadeja की वापसी पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। माना जा रहा है कि यह दोनों खिलाड़ी इस टेस्ट सीरीज में आगे नहीं खेलेंगे। शमी के नाम पर टेस्ट सीरीज के लिए विचार किया ही नहीं गया था। वहीं हैदराबाद में पहले टेस्ट के दौरान ravindra jadeja की मांसपेशियों में खिंचाव आ गया था। अब देखना यह है कि virat kohli, k l rahul, Mohammad Sami और ravindra jadeja, इन चारों का अगले तीन टेस्ट मैचों में वापसी होती है या नहीं।